हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। क्लास 11th Chemistry के सुपरफास्ट रिवीजन में आज का टॉपिक है बच्चों प्रेरणिक प्रभाव। यदि अभी तक आपने प्रेरणिक प्रभाव नहीं पढ़ा है तो मैं गारंटेड कहता हूं यदि लास्ट तक देखते हैं तो आप लोग क्लियर कर लेंगे प्रेरणिक प्रभाव, और एग्जाम में पूछा जाता है, एनुअल एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग तैयार जरूर कर लेना। चलिए सबसे पहले बच्चों यहां पर आप प्रेरणिक शब्द से अर्थ समझिए। प्रेरणिक, प्रेरणिक से आपका एक शब्द निकल कर आता है प्रेरण, मतलब दूसरा कोई व्यक्ति इतना प्रेरित कर देता है कि उसके प्रति मोह माया उत्पन्न हो जाती है। अब आप कहोगे सर इसमें मोह माया की बात कहां से आ गई? देखो मान के चलता हूं कि मेरे पास दो परमाणु हैं एक्स और वाई, इनके बीच आपका बंध बना है और वो बंध है बच्चों सहसंयोजी बंध। कौन सा बंध है? सहसंयोजी बंध, ठीक है, सहसंयोजी बंध। अब क्या होता है कि इनमें से एक प्रबल होगा और एक थोड़ा सा दुर्बल होगा। तो जो प्रबल होता है वो प्रेरित करता है। प्रबल जैसे मान के चलता हूं ये बाई है, ये थोड़ा सा प्रबल है और इसमें ऋण विद्युतता ज्यादा है। अब ये प्रबलता, इसके पास शक्ति ज्यादा है, तो ये क्या करता है कि इसके इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो कहीं ना कहीं इसके इलेक्ट्रॉन जब इधर आते हैं तो इस पर आंशिक ऋणावेश और यहां पर आंशिक धनावेश उत्पन्न हो जाता है, अर्थात इसका इलेक्ट्रॉन खिसक करके ऋण विद्युतीय तत्व की ओर चला गया। अब देखो मैंने कहा प्रेरण, प्रेरण का मतलब ये हुआ कि ऋण विद्युतीय तत्व ने इतना प्रेरित किया कि ये इलेक्ट्रॉन इधर भेज दिया। कहने का तात्पर्य ये हुआ कि दो परमाणु जब आपस में क्या करते हैं, बंध बनाते हैं। बंध मतलब एक दूसरे के पास जुड़ रहे हैं। देखो मान लीजिए जुड़ गए दो परमाणु, सहसंयोजी बंध बना रहे हैं, तो यहां पर जो इसका इलेक्ट्रॉन यहां पर ना रह करके एक एक इलेक्ट्रॉन साझा कर रहे हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन इसके पास स्थानांतरित हो गया। क्यों? क्योंकि ये ऋण विद्युतीय ज्यादा है। क्या है? ऋण विद्युतीय ज्यादा है, थोड़ा समझिएगा, और इसमें आकर्षण करने की क्षमता ज्यादा है। तो इनके जो नाभिक में इलेक्ट्रॉन ना रह करके ये एक ही परमाणु के पास इलेक्ट्रॉन चला जाता है। देखो जब सहसंयोजी बंध से दो तत्वों के परमाणु आपस में जुड़े रहते हैं तो साझे के जो इलेक्ट्रॉन है दोनों परमाणु के पास नाभिक के मध्य ना रह करके अधिक ऋण विद्युतीय तत्व की ओर खिसक जाता है। इस प्रभाव को हम बोलते हैं प्रेरणिक प्रभाव, ठीक है, मतलब इलेक्ट्रॉन का विस्थापन ही प्रेरणिक प्रभाव कहलाता है। बिल्कुल सिंपल भाषा में समझने की कोशिश करिएगा, याद नहीं करना है, थोड़ा सा समय देंगे बच्चों, क्लियर है आपसे समझ में आ जाएगा। फिर से समझो, दो परमाणु जैसे कार्बन है, इसके साथ जुड़ा हो आयोडीन, और मान लीजिए इसके साथ एच जुड़ा ही है जितना भी, अभी सिर्फ कार्बन और हाइड्रो आयोडीन के बीच की बात करते हैं। अब ये आयोडीन पर क्या है, ये जो आपका ऋण विद्युतीयता की बात करते हैं तो ज्यादा है, ज्यादा ऋण विद्युतीय तत्व है और ये धन विद्युतीय तत्व होता है। तो ये प्रेरित करता है कि भाई साहब हमारे पास क्षमता है इलेक्ट्रॉन लेने की, तो इलेक्ट्रॉन इसका खिसक करके इधर चला जाता है, तो इस पर यहाँ पे ऋण आवेश है ना, और इस पर आंशिक धनावेश उत्पन्न हो जाता है। इसको हम इस चिन्ह से प्रदर्शित करते हैं कि इलेक्ट्रॉन इधर से इधर गया है, ठीक है। कुल मिलाकर के दो परमाणुओं के बीच सहसंयोजी बंध बना रहता है। साझे के इलेक्ट्रॉनिक में दोनों परमाणु नाभिक के बीच ना रह करके, मान लीजिए दोनों, जैसे मान लीजिए दो परमाणु कुछ इस प्रकार से, ठीक है, ये तो यहाँ पर मान लीजिए दोनों बीच में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, ऐसा ना होकर के एक ऋण विद्युतीय परमाणु है उसके पास जाकर विस्थापित हो जाता है, मतलब इसका भी इलेक्ट्रॉन ऋण विद्युतीय तत्व की ओर विस्थापित हो जाता है। यही विस्थापन बच्चों, यानी ऋण विद्युतीय समूह की ओर इलेक्ट्रॉन का विस्थापन ही आपका प्रेरणिक प्रभाव कहलाता है। चीजें समझ में आ गई। देखो भाई, यदि आप ढंग से सुनते हैं ना तो वैसे भी क्लियर हो जाता है। देखिए, जब सहसंयोजी बंध दो भिन्न तत्वों के परमाणुओं के मध्य बनता है तो साझे के इलेक्ट्रॉनिक दोनों परमाणु या नाभिकों के मध्य में ना रह करके अत्यधिक ऋण विद्युत तत्व की ओर विस्थापित हो जाता है, मतलब ऋण विद्युतीय जो तत्व होता है उधर विस्थापित हो जाता है, जिससे अधिक ऋण विद्युतीय समूह पर आंशिक ऋण आवेश तथा कम ऋण विद्युतीय समूह पर आंशिक धनावेश आ जाता है। इस बंध पर सिग्मा बंध के इलेक्ट्रॉनों का अधिक ऋण विद्युतीय समूह की तरफ विस्थापन प्रेरणिक प्रभाव कहलाता है। मतलब कुल मिलाकर के जो बच्चों सिग्मा बंध है इसी का विस्थापन होता है, कभी भी पाई बंध का विस्थापन नहीं होता है। याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा कि सहसंयोजी बंध में केवल सिग्मा बंध ही टूट करके इलेक्ट्रॉनों का विस्थापन होगा, पाई बंध का कभी विस्थापन नहीं होता है। परमाणुओं की श्रृंखला में ध्रुवीय सहसंयोजक बंध की उपस्थिति के कारण इलेक्ट्रॉन विस्थापन प्रक्रिया प्रेरणिक प्रभाव कहलाता है। इलेक्ट्रॉन का विस्थापन ही प्रेरणिक प्रभाव कहलाता है। इसे हम इस एरो से दर्शाते हैं। बा, बाणाग्र मतलब एक आपका एरो ही चिन्ह है। अब जब बात करते हैं प्रेरणिक प्रभाव के प्रकार, तो प्रेरणिक प्रभाव दो प्रकार का होता है, एक ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव, एक धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव। देखिए बच्चों, हाइड्रोजन से हाइड्रोजन से यदि अधिक ऋण विद्युतीय तत्व जुड़ा है, हाइड्रोजन की अपेक्षा जो भी यहां पे तत्व होगा, परमाणु होगा, अधिक ऋण विद्युतीय तत्व होगा, अधिक यदि ऋण विद्युतीय है हाइड्रोजन से, ठीक है, मतलब जो बंध बना के रखा है यदि वो अधिक ऐसा परमाणु जिसका ऋण विद्युतता हाइड्रोजन से अधिक है तो आपका ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव दर्शाएगा। क्या? ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव। लेकिन वहीं पे जब अधिक धन ऋण विद्युतीय होगा, सॉरी कम कम ऋण विद्युतीय होगा, कम ऋण विद्युतीय परमाणु जुड़ा होगा सहसंयोजी बंध के साथ, तब वहां पर धनात्मक रिप्रेजेंट करेगा, धनात्मक रिप्रेजेंट करेगा। कहने का तात्पर्य हुआ कि कार्बन के साथ मान लीजिए कोई ऋणात्मक समूह जुड़ा हुआ है, जैसे मान लीजिए कार्बन है, ठीक है, जैसे यहां पर कर लो C H three, C H two और फिर यहां पर क्लोरीन है, ठीक। तो जब यहां पर माइनस चार, यहां पर प्लस चार और थोड़ा सा और जितना पीछे की ओर जाएंगे उतना ही इस पर इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण का मान कम होता जाएगा। तो ये इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण इधर होगा, इससे ही हम प्लस आई प्रभाव दर्शाते हैं बच्चों, प्रेरणिक प्रभाव, ठीक है, क्योंकि यहां से इलेक्ट्रॉन इधर जा रहा है तो प्लस आई प्रभाव दर्शाते हैं, तो आई प्रभाव दर्शाएंगे। अब यहां पर चीज ये समझना है कि ये आपका हाइड्रोजन की अपेक्षा ज्यादा ऋण विद्युतीय तत्व है, इसलिए माइनस आई प्रभाव दर्शाएगा। क्यों? माइनस आई मतलब, माइनस आई मतलब ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव दर्शाएगा। लेकिन वहीं पे यदि आपका सी एच थ्री होता, सी एच टू होता और इसके साथ जुड़ा है मान लीजिए कोई आ, एक ऐसा समूह जैसे मान लीजिए ओ निगेटिव ही जुड़ा हुआ है, ठीक, तो फिर यहाँ पर वही होगा बच्चों, इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण होगा, लेकिन यहाँ पर प्लस आई प्रभाव दर्शाएगा। क्यों जानते हैं? क्योंकि इसका जो आपका ऋण विद्युतीय मान है वो हाइड्रोजन की अपेक्षा कम होगा, ठीक है। मतलब सहसंयोजी बंध से जो जुड़ा परमाणु है, यदि इसका ऋण विद्युतता हाइड्रोजन की तुलना में अधिक है तो आपका वो ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव दर्शाएगा, और वहीं पे जो परमाणु कार्बन से जुड़ा है उसका ऋण विद्युतता हाइड्रोजन की तुलना में कम है तो फिर वो आपका धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव दर्शाएगा, ये आपका धनात्मक, यानी हाइड्रोजन की अपेक्षा कम ऋण विद्युतीय तत्व है तब वो धनात्मक दर्शाएगा, और अधिक ऋण विद्युतीय, अधिक ऋण विद्युतीय मतलब ज्यादा ऋणता, तो आपका ऋणात्मक दर्शा दर्शाएगा, ठीक। तो क्लियर हो गया कि वह परमाणु या समूह जो हाइड्रोजन की तुलना में अधिक ऋण विद्युतीय तत्व होते हैं, इलेक्ट्रॉन आकर्षी होते हैं, इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह मतलब ज्यादा मात्रा में इलेक्ट्रॉन खींचने की कोशिश करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन आकर्षी इलेक्ट्रॉन ग्राही समूह होते हैं, तो प्रेरणिक प्रभाव ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव कहलाता है। एग्जाम्पल के तौर पर ये जितने भी है, यदि ये कार्बन के साथ जुड़े रहेंगे तो पूरे के पूरे ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव ही दर्शाएंगे। यहाँ पर एन आर थ्री मतलब तृतीयक एमीन, द्वितीयक एमीन, प्राथमिक एमीन, नाइट्रो समूह, एस ओ टू आर है ना, साइनाइड अम्ल हो गया, fluorine, chlorine, bromine, iodine, O H है। तो ये कहने का मतलब इसके, इससे ज्यादा ये ऋण विद्युती, इससे भी ज्यादा ये, इससे भी ज्यादा ये, मतलब ये बढ़ता हुआ क्रम है, ठीक है। मतलब यहां से चलेंगे तो घटता हुआ क्रम, ऋण विद्युतता की घटता हुआ क्रम है बच्चों। नहीं आप परेशान हो जाओ कि सर ये क्या है, सबसे कम है क्या, नहीं ये सबसे ज्यादा, इससे कम, इससे कम, इससे कम, ये क्रम है। इधर चलेंगे तो बढ़ता हुआ क्रम है, ऋण विद्युतता की बढ़ता हुआ क्रम है, ठीक है। तो ये आपके ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव दर्शाते हैं। अब जब बात करते हैं बच्चों धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव की, तो आप लोगों ने परिभाषा तो पढ़ ही लिया है कि ऐसे परमाणु जिनके इलेक्ट्रॉन बंधुता हाइड्रोजन की तुलना में कम होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन बंधुता का जो मान है, है ना, ऋण विद्युतता का मान जो है, ठीक है, हाइड्रोजन की तुलना में यदि कम है तो वो आपका धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव दर्शाएगा। जैसे ओ निगेटिव हो गया, ठीक है, यहाँ पर आपका तृतीयक हाइड्रोकार्बन हो गया, ठीक है, सी एच थ्री समूह है, C H three C H two है। इसका अनुप्रयोग कभी-कभी पूछ देता है कि भाई प्रेरणिक प्रभाव का अनुप्रयोग, तो बसी अम्लों की प्रबलता की तुलना में एमिनो के क्षारकीय गुण के लिए द्विध्रुव आघूर्ण की उपस्थिति का पता लगाने के लिए, ये तीन आपके अनुप्रयोग हैं। तो यदि मैं आपसे कह दूं कि प्रेरणिक प्रभाव किसे कहा जाता है, इंडक्टिव इफेक्ट, है ना, तो आप लोग आसानी से बता सकते हैं कि जैसे आपके पास दो परमाणु हैं जो सहसंयोजी बंध से जुड़े हैं, तो परमाणु का यानी सिग्मा जो बंध होता है उसमें इलेक्ट्रॉन का विस्थापन होता है, ठीक है, किधर, ऋण विद्युतीय तत्व की ओर। तो ये इलेक्ट्रॉन का स्थायी विस्थापन जो है वो आपका प्लस आई प्रभाव या आई प्रभाव संचारण प्रभाव दर्शाता है, ट्रांसमिशन इफेक्ट संचारण प्रभाव कहते हैं, अर्थात इंडक्टिव इफेक्ट बोला जाता है। जब मान लीजिए कार्बन की एक लंबी श्रृंखला है कुछ इस प्रकार से, जैसे मान लीजिए आपका सी है, फिर ये सी, ये सी, मतलब चार कार्बन है और यहाँ पे क्लोरीन है, तो यहाँ पर आपका डेल्टा और फिर प्लस डेल्टा वन प्लस दो डेल्टा, फिर प्लस डेल्टा, फिर प्लस डेल्टा, मतलब चौथा कार्बन है, तीसरा कार्बन है, दूसरा कार्बन है और ये पहला कार्बन है, चिन्ह यही होगा। इसमें कौन सा प्रेरणिक प्रभाव है, माइनस प्रेरणिक प्रभाव। क्यों? क्यों ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव, क्योंकि आपका ये हाइड्रोजन की ज्यादा प्रबल ऋण विद्युतीय तत्व है, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण ना केवल दो परमाणुओं के बीच हो रहा, बल्कि इनके भी इलेक्ट्रॉन जो कर स्थानांतरित हो रहे हैं। तो ये आपका आई प्रभाव दर्शा गया, प्रेरणिक प्रभाव दर्शा दिया। उम्मीद करता हूं कि ये छोटा सा वीडियो है लेकिन एग्जाम के पर्पज से काफी महत्वपूर्ण है और आपसे बन भी जाएगा। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और ऐसी वीडियो पाने के लिए बच्चों आप लोग बेल आइकन भी प्रेस कर लें। हमारे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, अदर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म में भी जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।